Hello students, हम Operating System के अंदर Memory Management का chapter discuss कर रहे थे इसमें हमने देखा कि Memory Management की टेक्नीक्स के जरीए हम किस तरह से अपनी Main Memory यानिके RAM को manage करते हैं हमने देखा कि इन टेक्नीक्स को दो टाइस में डिवाइट किया गया है Contiguous और Non-Contiguous इसमें Contiguous को मजीद कैटागरी में डिवाइट किया गया है जिसमें हमने Last Lecture के अंदर Fixed Partitioning के बारे में पढ़ा था अगर आप में वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा इसमें इसमें लेक्षर के अंदर हमने देखा था कि आपके पास एक रैम है इसके अंदर कुछ हिसा इसका Operating System occupy कर लेता है और Operating System जब इस Free Space के उपर Fixed Partitioning अप्लाई करता है तो इस portion को वो Fixed Number of Slots में या Partition में डिवाइट कर देता है फोर यहां पर Operating System ने इस Space को 4 Parts में डिवाइट कर दिया यानि कि 0, 1, 2, 3 यह 4 Parts में Operating System ने इसको डिवाइट कर दिया इसका उप्रेते हैं Fixed Partitioning और जब हम अपने कुछ प्रोग्राम इन Partition में लोड करते हैं तो यहां पर आपके पास कुछ Spaces जो हैं वो Free रह जाती है जिसे हमारी जो Memory है वो Waste हो जाती है लाइक इस Zero's Load के अंदर आपने एक Process P1 लोड किया देखिए इसका जो Size हा वो इस Partition से कम था इसलिए यहां पर एक Hole बन गया इस तरह से P2 यहां भी हो एक Hole बन गया और P3 के दीशे भी Hole बन गया अब यहां पर जो जो Memory हमारी Waste हो रही है इस Problem को हम कहते हैं Internal Fragmentation जो के Fixed Partitioning के अंदर हमें Face करनी पड़ती है इसी Problem को दूर करने के लिए Variable Partitioning की टकनीक इसमाल की गई इसमें को कहते हैं Number of Partitions are not fixed कि इसमें हम RAM के अंदर Number of Partitions को Fixed नहीं करते लाइक यह आपके पस RAM है अब यहां पर यह जो Space Available है इसको हम Divide नहीं करेंगे बलकि इसको ऐसे ही रहने देंगे और Run Time के उपर अपने Processes को Memory Allocate करेंगे लाइक आपके पस एक Process आया P1 जिसका Size है 4 MB तो मैं इस Process P1 को RAM के अंदर लोड कर दूँगा और फिर इसको जितनी Space चाहिए यानि कि 4 MB इसको Allocate कर दूँगा इस तरह से अगर एक Process P2 आता है जिसका Size है 5 MB इसको भी मैं मेमरी के अंदर लोड कर दूँगा और फिर इसको 5 MB की जो मैमरी है वो Allocate कर दूँगा तो यहाँ पर आपके पास देखें कोई भी Whole Create नहीं होगा जिससे आपके पास यह जो Internal Fragmentation का Issue था वो Resolve हो जाएगा तो पहला Benefit Variable Partitioning का होता है No Internal Fragmentation कि हमें कोई भी Internal Fragmentation Phase नहीं करनी पड़ती इसके बाद जो Second Advantage हमारे पास Variable Partitioning का है उसको डिसस कर लेते हैं हमने देखा था कि फिक्स Partitioning के अदर हमें एक और इशू फियस आता है Limitation or Number of Processes कि हम Limited Number of Processes को अपनी मैमरी के अदर लोड़ कर सकते हैं क्योंकि Operating System नहीं यहाँ पर अगर आप देखें इसे Four Parts में Divide किया है तो एक पार्ट के अंदर सिर्फ एक ही प्रोग्राम लोड़ हो सकता है यानि कि यहाँ पर टोटल Four Processes यहाँ पर हम लोड़ कर सकते हैं जिससे हमारी मैमरी के उपर एक Limit बन चुकी है लेकिन यहाँ पर वर्पस कोई भी Limit नहीं होती वोगर आपके पास Processes का Size बड़ा है तो हो सकता है यहाँ पर चार Processes आजएं लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपके पास Processes छोटे हैं तो आपके पास यहाँ पर 7 Processes आजएं यानि कि यहाँ पर कोई Limit नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ चार ही Processes आ सकते हैं लाइक अगर यही Processes सेम रहम के अंदर मैं Fixed Partitioning की टेक्नीक में लोड करूँ तो मैं सिर्फ यह पहले चार को यहाँ पर लोड कर सकता हूँ बाकी यह जो तीन है यह मैं यहाँ पर लोड नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास यह जो Partitions हैं यही चार है चार से ज्यादा यहाँ पर Processes लोड नहीं हो सकते तो Variable Partitioning के अंदर Second Advantage आपके पस होता है No Limit on Number of Processes कि Number of Processes के उपर कोई भी Limit नहीं होती इसके लावा हमने देखा था कि Fixed Partitioning के अंदर हमें एक और Problem Phase करनी पड़ती है और वो है Process Size Limitation कि यहाँ पर Processes का Size भी Limited हम इसमाल कर सकते हैं Like अगर हमारे पस RAM 28 MB की है तो यह Operating System जब इन Partitions को बनाएगा तो Hard Partition को कोई नगोई Size भी Allocate करेगा सोज करते हैं कि इन Partitions को जो Size Allocate किये गये हैं वो कुछ यूँ है 4 MB, 6 MB, 8 MB और 10 MB और आपके पस एक Process आता है क्योंकि मिरे पस कोई भी Partition ऐसी नहीं है जिसका Size 14 MB यह इससे ज्यादा हो तो यहाँ पर Fixed Partition के अदर हमारे पस यह Issue था कि Process का जो Size है वो भी Limited होना चाहिए अब यही चीज अगर हम Dynamic Partition के अदर Implement करें अगर हम Same RAM ले 28 MB की और यहाँ पर आपके पस Same Process 14 MB का आए तो क्या मैं इसको यहाँ पर Load कर सकता हूँ जी हाँ कर सकता हूँ मिरे पस 28 MB RAM मुझूद थी मैंने इसमें से 14 MB ऐलोकेट कर दी है Process 1 को तो यहाँ पर It means आपके पस कोई भी Size की Limit नहीं होती हाँ यह इसको तो हो सकता है कि आपकी RAM का Size चोटा हो और आपके Process का Size बढ़ा हो यह तो किसी भी जगा पर हो सकती है लाइक अगर आपके पास GB में RAM भी हो तब यह आपके पास यह प्रॉब्लम आ सकती है लेकिन जिस तरह की Limitation यहाँ पर Fix Partitioning के अंदर थी इस तरह की Limitation हमारे पास Dynamic Partitioning में नहीं होती तो Third Advantage हमारे पास Dynamic Partitioning का है No Limitation on Process Size कि Process Size के उपर कोई Limit नहीं होती तो यह तीन Major Advantage से जो हमें Variable Partitioning प्रवाइड करती है Advantage के बाद हम इसका डेज़ अड़ब्लम आपकर होती है Dynamic Partitioning के अंदर Suppose करें यह आपके पस RAM है जिसका Size है 20 MB अब यहाँ पर कुछ Processes हम यहाँ पर लोड़ करते हैं P1 से लेकर P5 तक और इन Processes के जो Size हैं वो कुछ यह हैं अब कुछ टाइम के बाद इन में से कुछ Processes कम्प्लीट हो जाएंगे इसी तरह से Suppose कुछ दियर के बाद जो P4 है वो भी Complete हो जाता है तो यहाँ भी एक होल बन जाएगा अब यहाँ पर यह 3 MB और यह 3 MB यह यह टोटल 6 MB के Space मारे पस RAM के अंदर Free हो चुकी है अब Suppose करें आपके पर एक Process P6 आता है जिसका Size है 6 MB क्या हम P6 को इस Memory के अंदर लोड कर सकते हैं कि अगर हम ऐसा करें कि 3 MB इसका यहाँ पर Save कर दें और 3 MB यहाँ पर लोड कर दें नहीं हम ऐसा रही कर सकते क्यूंकि हम बात कर रहे हैं Contiguous Allocation की याद हो तो हमने Start पे देखा था कि जो Variable Partitioning है यह है Type Contiguous Allocation की और Contiguous Allocation में हमने देखा था कि आपने इस Process पूरे को एक जगा पर Store करवाना होता है अब different places पे इसको Store नहीं करवा सकते तो यहाँ पर हमारे पर Space Available है यानि कि 6 MB की Memory के दर Space Available है लेकि यह 6 MB का Process है वह हम यहाँ पर लोड नहीं कर सकते इस Problem का हम कहते है External Fragmentation बहुत Important Concept है अकसर Exam के दर पूचा जाता है कि External Fragmentation कब Create होती है या किस टेखनीक में Create होती है तो External Fragmentation हमें Variable Partitioning के अदर Face करनी बढ़ती है और एक और Concept हमारे पास होता है Internal Fragmentation का जो हमने Last Lecture के दर डिसर्स किया था जो आपकी Create होती है Fixed Partitioning के अंदर तो आपको यह Point clear होना चाहिए Internal Fragmentation और External Fragmentation में Difference किया है अगर आपने Internal Fragmentation वाला वह लेक्टर नहीं देखा तो आपको Description के अंदर Upper Eye Button के अंदर इसका Link नजर आ जाजएगा आप उस पे Click करके वह Lecture पहले देख सकते हैं So आज मैंने बात की Memory Management Techniques के बारे में इसमें हमने Contiguous की Sub-Category Variable Partitioning को Desus किया I hope आपको Clear हो गया होगा कि किस तरह से Operating System Variable Partitioning के जरीए Memory को Manage करता है आज लितना ही, नेक्स लेक्चर के अंदर हम Non-Continuous Memory Allocation की Techniques को Desus करेंगे मिल से नेक्स लेक्चर के अंदर, Thank You Very Much